हेलो दोस्तों, तो हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था, हमने सारे नियम देख लिए थे, कॉम्बिनेशन के सभी नियम ख़त्म हो गए थे हमारे। आज हम पढ़ेंगे डाल्टन का एटॉमिक थ्योरी। अब डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी क्या कहती है ये हम आज जानने वाले हैं। और इसके बाद मैं थोड़ा मिस हो गया था, वीडियो लेट हो गई थी, क्योंकि मैं डिमोटिवेट हो जाता हूँ यार कि आप लोग वीडियो देखने वाले आए नहीं, कोई फर्स्ट ईयर की वीडियो कोई है नहीं। अब मैं कहता हूँ जो वीडियो देखते हैं वो बताएं, औरों को जोड़ें, दिखाएं, एडमिशन ले सकते हैं। अब क्या समझते हो, अभी नया सेशन शुरू नहीं हुआ है, नया सेशन शुरू हो गया बच्चे, आप भ्रम में क्यों जी रहे हो? नया सेशन शुरू हो गया है, जो पढ़ जाएगा जिस विद्यालय में वो शुरू से पढ़ाना संभव नहीं होगा। आप सोचते हैं संभव होगा शुरू से फिर पढ़ाया जाएगा, तो ऐसा नहीं है, शुरू से नहीं पढ़ाया जाएगा। आप कॉपी बनाइए, लिखिए, ठीक है, इन्हें पूरा कीजिए। चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सब हो गया था हमारा, हो गया था ना बेटा? चलो थोड़ा हाँ, तो चलिए डाल्टन परमाणु सिद्धांत के अनुसार क्या क्या बोलता है ये, इसके बिंदु बहुत सारे हैं जो निम्नलिखित हैं, ठीक है। अब पहला पॉइंट जैसे है, इसमें क्या है, पहला पॉइंट है द्रव बहुत छोटे छोटे अविभाज्य कणों से, अविभाज्य मतलब जो डिवाइड नहीं हो सकते, मतलब इतने छोटे हैं जिन्हें जिन्हें उनसे ज़्यादा और अधिक छोटे नहीं किया जा सकता है, उन्हीं कणों से मिलकर बना है, अविभाज्य कणों से मिलकर बना है, जिन्हें क्या कहते हैं, परमाणु। यानी कि इनका कहने का मतलब है एटॉमिक थ्योरी का कि जो एटम है, परमाणु है, उसे और डिवाइड नहीं किया जा सकता, वो सबसे मैटर की सबसे छोटी से छोटी यूनिट है। समझ गए, इनका कहने का मतलब यही है। चलो अगला पॉइंट क्या बोलता है, अगला पॉइंट बोलता है बच्चों, एक तत्व के सभी परमाणु समान होते हैं। जो एक तत्व होता है, जैसे एफ ई तत्व है, इस अब कोई बड़ी सी एफ ई की राड है, राड है ना, ये बड़ी सी राड है, बड़े सरिया कह सकते हैं, इसमें जो परमाणु होंगे वो सभी एक समान होंगे, फिर समझ गए, और उनकी आकृति आकार सभी क्या होगा, समान होगा, सभी क्या होगा, समान होगा, समझे। उनकी आकृति तथा आकार क्या होगा, समान होगा, और उनके द्रव्यमान जितने गुण होंगे सबके सब समान होंगे, जबकि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु द्रव्यमान आकृति आकार भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन ये तो समान है तो समान होंगे। अब भिन्न भिन्न वाली बात यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ परमाणु समान है तो उनके द्रव्यमान आकार आयतन सभी समान होंगे सर, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, तीसरा पॉइंट क्या बोलता है, एक से अधिक तत्वों के परमाणु निश्चित अनुपात में संयोजन करके यौगिक बनाते हैं। एक से अधिक तत्वों के परमाणु आपस में रिएक्ट करके, कॉम्बिनेट होके, ठीक है, कॉम्बिनेशन करके क्या बनाते हैं? कंपाउंड बनाते हैं, यौगिक बनाते हैं। समझ गए बच्चा लोग? ये रासायनिक संयोजन का नियम हम पहले ही पढ़ सकते हैं, कैसे बनाते हैं, किस तरह संयोग करते हैं। ठीक है, अब अगला देखते हैं। चौथा पॉइंट क्या बोलता है इनका? इतना जोम ठीक है। चलो चौथा पॉइंट क्या बोलता है इनका? भाई क्यों नहीं चलते हो, चलो रुक जाओ। चौथा पॉइंट बोलता है परमाणुओं को किसी रासायनिक अभिक्रिया अथवा भौतिक परिवर्तन द्वारा ना तो बनाया जा सकता और ना ही नष्ट किया जा सकता है। ठीक है, परंतु क्या है, रासायनिक अभिक्रिया में परमाणु पुनर्व्यवस्थित होते हैं, रीअरेंज हो जाता है परमाणु का रस केमिकल रिएक्शन में, रासायनिक अभिक्रिया में, लेकिन परमाणु को किसी भी रासायनिक अभिक्रिया या भौतिक क्रिया द्वारा ना तो नष्ट किया जा सकता है ना तो बनाया जा सकता है। अब इनके लिमिट्स देख लेते हैं, इनके सिद्धांत की, इनकी थ्योरी की लिमिट्स क्या हैं। लिमिटेशंस ऑफ द थ्योरी, सीमांत सिद्धांत कहाँ है, सीमाएं होना चाहिए वैसे। ठीक है, इस सिद्धांत के सीमाएं क्या हैं डाल्टन के। तो पहला, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत रासायनिक संयोग के बहुत से नियमों को समझाने में सफल रहा है, सिवाय गैलुसाक के आयतन के संयोग के नियम को। गैलुला, गैलुसाक के आयतन संबंधी नियम जो था, गैसों वाला ना, ठीक है, जो उसमें अनुपात इतना था, एक अनुपात एक एम एल में कोई मिल रहा है, ये एक एम एल में कोई मिल रहा है, तो दो एम एल में इधर बनता है, ये पचास, इसका आयतन फिफ्टी है, इसका आयतन फिफ्टी है, तो इसका आयतन हंड्रेड होगा। याद आया कुछ गैलुसाक का नियम? पहला पॉइंट का, परमाणु को अविभाज्य कण के रूप में नहीं रखा जा सकता क्योंकि यह उन परमाण्विक कणों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन में विभाज्य है। बाद में पता चला कि परमाणु भी विभाज्य हो जाता है। ये काफ़ी पहले की बातें हैं, अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ अस्सी वगैरह समथिंग की बातें हैं डाल्टन की। ठीक है, बाद में पता चला कि परमाणु भी विभाज्य है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से परमाणु बना होता है। अगला क्या होता है, समस्थानिकों की उपस्थिति के कारण एक ही तत्व के भिन्न भिन्न द्रव्यमान हो सकते हैं। समस्थानिकों की उपस्थिति के कारण एक ही तत्व के भिन्न भिन्न द्रव्यमान हो सकते हैं। समझ गए? और ये क्या कर रहे थे, कह रहे थे ये जो तत्व होते हैं एक समान होते हैं, उनके द्रव्यमान, उनके सब दुनियादारी जितने भी गुण हैं सब क्या बोल रहे थे, समान, लेकिन ऐसा नहीं था। भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु द्रव्यमान भी समान हो सकते हैं। अब देखो द्रव्यमान यहाँ पे समान भी हो गए, कैल्शियम बीस पे आता है, आर्गन अट्ठारह पे आता है, लेकिन इनके एटॉमिक मास दोनों के चालीस है, समान हो गए। चलो ये भी बात इनकी झूठी निकल गई। चलो, परमाणु को अनश्वर नहीं माना जा सकता है। कई नाभिकीय अभिक्रियाओं में अल्फा बीटा गामा किरणों के रूप में ऊर्जा का क्षय करता है। परमाणु भी क्षय होता रहता है। ये अल्फा बीटा गामा ये किरणें निकलती रहती हैं। परमाणु ऐसा नहीं कभी अनश्वर खत्म नहीं होता है, परमाणु भी खत्म होता है, समझ गए। अगला, परमाणु सदैव निश्चित सरल अनुपात में नहीं संयोजित होते। उदाहरण के लिए शर्करा के अणु, इनमें देखो क्या निश्चित अनुपात है, कोई सिंपल सा रेशियो है इनमें। देखो बारह अनुपात बाईस अनुपात ग्यारह है, कहाँ समान सा रेशियो, दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन ऐसे कुछ होता है, या तीन अनुपात एक अनुपात दो होता, हाँ ऐसे कुछ होता, सिंपल सा रेशियो होना चाहिए। लेकिन यहाँ क्या है सिंपल रेशियो, यानी कि ये भी अन-, सरल अनुपात में संयोजित नहीं होते। यह रासायनिक संयोग के उन नियमों को समझाता है जो द्रव्यमान पर आधारित हैं, आयतन पर आधारित नहीं है। अतः यह गैलसाक के नियम को नहीं समझा पाता। द्रव्यमान पर आधारित है उनको तो समझा लेता है, लेकिन आयतन वाले गैलसाक का आयतन पर आधारित है ना, गैसों वाला नियम, इसको नहीं समझा पाता। और भी क्या नहीं समझाता। यह सिद्धांत ये समझाने में असफल रहा कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु उनके द्रव्यमान, आयतन तथा संयोजकता में भिन्न क्यों होते हैं। जितने भी तत्व होते हैं उनके द्रव्यमान और आयतन और संयोजकता में भिन्न क्यों होते हैं, सभी कैसे हो जाते हैं भिन्न, ये सब नहीं बता पाता। इसमें जो पॉइंट आपको अच्छा लगे वो सब लिख लेना, वैसे जानने लायक सब हैं। अच्छा बेटा, कॉपी में सब लिख लेना, नहीं तो आप एक दो छोड़ सकते हो, ठीक है। यह सिद्धांत यह नहीं समझा सका कि एक या तथा भिन्न तत्वों के परमाणु आपस में संयोग कर अणु किस प्रकार बनाते हैं। ये भी अणु कैसे बनता है परमाणु द्वारा, ये भी नहीं बताता। यह सिद्धांत यह भी समझाने में असफल रहा कि परमाणु तथा अणु को बांधे रखने वाले बल की प्रकृति क्या है, जिससे पदार्थ तीन अवस्थाओं ठोस, द्रव, गैस में बन पाया जाता है ना। तो परमाणु तो बंधे होंगे तभी तो बना है ठोस, द्रव, गैस, ठीक है। लेकिन वो किस बल द्वारा जुड़े होते हैं उस बल के बारे में कोई बात नहीं करता। यह यह परमाणु अथवा अणु के बीच कोई फर्क नहीं बताता। परमाणु में क्या अंतर होता है, अणु के में क्या होता है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अवोगाद्रो परिकल्पना। बेटा अवोगाद्रो परिकल्पना इम्पॉर्टेंट है, ये थोड़ी लंबी जाएगी इसलिए इसको हम अगले वीडियो में रखते हैं। अगले वीडियो में सिर्फ इसी को कर लेंगे टोटल पूरा, फिर इसके बाद जो भी होगा ठीक है, ये पूरा कर लेंगे हम जितना मेन में, फिर मोल अवधारणा एवं अवोगाद्रो अवधारणा एक वीडियो में करेंगे, इसी तरह करते हुए चले जाएंगे। समझ आ गई बेटा जी बात? चलो फिर इतना ही रखते हैं आज, ठीक है। प्लीज़ आप इस वीडियो के शेयर करो करो यार, शेयर करो इस वीडियो को, लोगों को बताओ, समझाओ, पढ़ें, हमारे ग्रुप से जुड़े, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो हमारी लाइक करो। बहुत मेहनत लगती है यार, ऐसे नहीं बनता वीडियो, टाइम बर्बाद करना पड़ता है। बर्बाद क्या, अच्छा ही है, पर काफ़ी टाइम लगता है यार, बहुत टाइम लगता है वीडियो अपलोड करने में, वीडियो एडिट करने में, समझे, बहुत टाइम लगता है। चलो ठीक है, thank you so much video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो और फिर जुड़िए, आपके सपोर्ट चाहिए हमें, हमारे चैनल को आगे बढ़ाइए, आप हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, आप हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करवाइए लोगों से। ठीक है बच्चा लोग, तो चलते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks a lot.